Salman Khan ऐश्वर्या का नाम ना ले तो भी प्रॉब्लम और ले ले तो भी प्रॉब्लम। ऐसी ही कुछ सिचुएशन हो गई है सलमान की। हम सब जानते हैं कि कुछ ही समय पहले जब फिल्म हम दिल दे चुके सनम को 22 साल पूरे हुए थे, तब सलमान खान ने इस फिल्म के कुछ फ़ोटोज़ शेयर किए थे। इन फोटोज़ में एक भी पिक्चर ऐश्वर्या के साथ नहीं थी और ना ही अपनी पोस्ट में उन्होंने ऐश्वर्या को टैग किया, जबकि संजय लीला भंसाली प्रोडक्शंस और अजय देवगन को तो टैग किया गया था। तब सलमान से कई लोगों ने पूछा कि उन्हें टैग नहीं किया और कई लोगों ने ऐश्वर्या को लेकर सवाल किए। आज संजय लीला भंसाली को जब इंडस्ट्री में 25 साल पूरे हो गए हैं तो सलमान ने संजय लीला भंसाली के लिए एक जो शो रील बनाई गई उसको अपने हैंडल से शेयर की। कई सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर आज ये शो रील वायरल हो रही है। सलमान ने जिस video को शेयर किया है उसका थंबनेल हम दिल दे चुके सनम का है और जाहिर सी बात है उस पर सलमान और ऐश्वर्या साथ में नजर आ रहे हैं। और बस अब इसी थंबनेल को देखकर लोगों ने अपना reaction देना शुरू कर दिया है। सलमान ने इस पोस्ट में संजय लीला भंसाली को कांग्रेट्स किया तो एक यूजर ने कहा कि ऐश्वर्या को भी कांग्रेट्स कह देते भाईजान। वहीं एक यूजर ने कहा, हम दिल दे चुके सनम को 25 साल हो गए हैं और 25 साल हो गए विवेक ओबरॉय के करियर को डिस्ट्रॉय किए हुए। वहीं एक शख्स ने तो सलमान को छेड़ा, कहा कि भाई अब तो ओवरकम कर लो। एक और यूजर ने कहा कि सलमान ने ये video सिर्फ और सिर्फ इसलिए शेयर की है क्योंकि इसमें ऐश्वर्या राय है। वहीं एक फैन तो इमोशनल ही हो गया और कहा कि भाई ये video देखकर हम दिल दे चुके सनम की झलक याद आ गई और हम टूट गए इस video को देखकर। और एक यूजर ने कहा उन्हें टैग नहीं किया, जाहिर सी बात है ये कमेंट लास्ट टाइम भी जब सलमान ने हम दिल दे चुके सनम की पिक्चर शेयर की थी तब भी यही हुआ था कि उन्हें टैग नहीं किया, यानी कि ऐश्वर्या को टैग नहीं किया। हालांकि आज सलमान और ऐश्वर्या दोनों ही अपनी लाइफ में अलग और खुश हैं, लेकिन उसके बावजूद जो फिल्म को लेकर कहानियाँ थी या जो इनको लेकर कहानियाँ थी वो आज भी लोग चर्चा करना चाहते हैं और उसके बारे में बात करना चाहते हैं। यही कारण है कि सलमान जिक्र नहीं करे ऐश्वर्या का तो भी लोग पूछ लेते हैं कि ऐश्वर्या का जिक्र नहीं किया, और कर ले तो कहते हैं कि आज भी नहीं भूले। अब सलमान करे तो क्या करे।